गुड मॉर्निंग एवरीवन आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको लेकर जा रही हूँ एक ऐसी जगह जो मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है। Welcome to Karachi vlog series episode seven. कपड़े प्रेस करने से अपने व्लॉग का स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एज़ यूजुअल जावियार ने अपने टॉय फैलाए हुए थे। मैं हो चुकी थी फुल रेडी। अगर आपने इस लुक का मेकअप ट्यूटोरियल देखना है तो you can visit my profile, मैंने वहाँ पर फुल ट्यूटोरियल अपलोड कर दिया, काइंडली फॉलो भी कर लीजिएगा। आज हम लोगों ने विजिट करनी थी थ्री प्लेसेस बिकॉज डेज थे बहुत कम और हम लोग चाह रहे थे जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा प्लेसेस को हम कवर कर सकें। सबसे पहले हम लोगों ने जाना था my most favourite place that is Dargah Abdullah Shah Ghazi. ये मेरी आपी के घर से तकरीबन टेन टू फिफ्टीन मिनट्स की ड्राइव पर है। यहाँ पे पेट्रोल डलवाने के बाद हम लोग रवाना हो गए अपनी मंजिल की तरफ। पता है दस साल हो गए हैं मेरी शादी को और जब भी मैं कराची आती थी ना, मैं हमेशा यही सोचती थी कि मैं ज़रूर जाऊँगी यहाँ पर। लेकिन वो कहते हैं ना, हर चीज़ का एक मुकर्ररा वक्त होता है, वक्त से पहले आपको कुछ भी नहीं मिल सकता। So finally here is the moment कि मुझे भी इतनी पाकीज़ा हस्ती के मज़ार की ज़ियारत करने का मौका मिला। दरगाह में एंटर होते साथ ही आपको ये खूबसूरत खूबसूरत सी शॉप्स नज़र आएंगी। यहाँ पर बहुत ही प्यारी चीज़ें मौजूद हैं जो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के लिए एज अ गिफ्ट्स ले सकते हैं। पता है जब आप लोग इस तरह की प्लेसेस पे जाया करें ना तो इन लोगों से ज़रूर परचेज़ किया करें, बिकॉज़ हम लोगों की वजह से ही तो इनकी रोज़ी रोटी चल रही होती है, हम लोग इनके लिए कस्टमर्स होते हैं। सो यहाँ पर आकर कंजूसी मत किया करें। यहाँ पर मैं अपने लिए कड़ा देख रही थी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था पहने हुए। फिर हम लोग आगे फ्लोरा शॉप में, यहाँ से हम लोगों ने लिए फ्लावर्स मज़ार पर चढ़ाने के लिए।
यहाँ पर
हम लोग रखवा रहे थे अपने shoes because you know that के दरगाह के अंदर तो शूज़ अलाउ नहीं होते। ये है इनका सिलसिला नसब, आप लोग स्टॉप करके रीड भी कर सकते हैं या फिर गूगल कर लीजिएगा। इतनी पुरसकून जगह है ना ये कि मैं वर्ड्स में एक्सप्लेन भी नहीं कर सकती। और यहाँ का जो ओरा है ना वो आपको एक अलग ही फीलिंग देगा। यहाँ पे हम लोगों ने स्टेयर्स पर चढ़कर ऊपर जाना था बिकॉज़ अब्दुल्ला शाह गाज़ी का मज़ार काफ़ी ऊंचाई पर है। अब इन्होंने काफ़ी सहूलत कर दी है ये स्टेयर्स बनाकर, लेकिन जब हमारे नानी नाना का दौर था ना, वो लोग बताती हैं तब यहाँ पर कोई स्टेयर्स नहीं थी। यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ी थी फातिहा। देन यहाँ पर हम लोगों ने करवाया दम, बिकॉज़ अल्लाह ताला के कलाम में तो बरकत ही होती है। वो सबको ही कर रहे थे वहाँ पे दम, इसलिए फिर हमने भी करवा लिया। यहाँ पे इन्होंने पार्टीशन की हुई थी, मींस लेडीज़ एक साइड पे थी और जेंट्स दूसरी साइड पे थे। और इतना ज़्यादा रश था ना, आप लोग देख ही सकते हैं। ये एक साइड आ गई थी दिए वाली, यहाँ पर इन्होंने कुछ ऑयल रखा हुआ था इसके अंदर। And seriously I have no idea about it कि ये क्यों रखा हुआ था उन्होंने, इसका मुझे इतना नॉलेज नहीं है। ये फिर हमने सारा अंदर से व्यू कैप्चर करने की कोशिश की।
You can see this how it looks so beautiful माशाल्लाह। ये इन्होंने खूबसूरत खूबसूरत से बर्ड्स भी रखे हुए थे यहाँ पर। Let me clear one thing about ज़ियारत and दुआ। अगर कोई इंसान ज़ियारत पे जा रहा है it doesn't mean that कि वो वहाँ पर दुआ मांगने या फिर मन्नत मांगने ही जा रहा हो। देखें, देने वाली ज़ात तो सिर्फ़ अल्लाह ताला की है और दुआ सिर्फ़ अल्लाह ताला से ही करनी चाहिए। बट बीइंग अ मुस्लिम हमारा ये अकीदा होना चाहिए कि ये अल्लाह ताला की बरगज़ीदा हस्ती हैं और इनकी इज़्ज़त और एहतराम हम पर लाज़िम है। यहाँ पर हम लोग वापस आ गए थे स्टेयर्स से। यहाँ पे हम लोगों ने अपने शूज़ लिए वापस। Then हम लोगों ने जाना था लंगर वाली साइड पे। यहाँ पे आपको हर किस्म की पकी पकाई देगें मिलेंगी लंगर करने के लिए, चाहे वो बिरयानी की हो या जर्दे की हो, आप लोग अपने बजट के अकॉर्डिंग परचेज़ कर सकते हैं और लोगों में तकसीम कर सकते हैं। अगर अल्लाह ताला ने आपको तौफीक दी है ना, तो ज़रूर लंगर किया करें यहाँ आके, because बहुत से गरीब लोग होते हैं जो हमारे लंगर का वेट कर रहे होते हैं और दो दो तीन तीन घंटे से लाइन में लगे होते हैं। उनका ये एक टाइम का खाना होता है हमारी तरफ से। यहाँ पे हम लोग परचेज़ कर रहे थे घर वालों के लिए कुछ चीज़ें, और हमारी तो इतनी हैसियत नहीं है कि हम किसी को खिला सकें। बस अल्लाह ताला वसीले बनाता है दूसरों के लिए। शायद अल्लाह ताला ने हमें वसीला बनाया हो उनके खाने के लिए। जो लोग यहाँ पे लंगर करते हैं ना, उनकी एंट्री डिफरेंट गेट से होती है। चाहे तो आप ये अपने हाथ से बांट दो या फिर उनके वर्कर्स भी होते हैं, वो ख़ुद भी डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं फिर लोगों में। होप आपको अच्छी लगी होगी ये ज़ियारत। अब हम लोग जा रहे थे अपनी सेकंड डेस्टिनेशन पे, जो थी बाड़ा मार्केट, और ये लोकेटेड है सदर में। ये है एम्प्रेस मार्केट और इसको मैंने कैप्चर करने की कोशिश की है। होप आपको दिखाई दे। ये अंग्रेज़ों के टाइम की बनी हुई है, काफ़ी पुरानी मार्केट है ये। सो फाइनली अब हम आ गए थे बाड़ा मार्केट, और यहाँ पर इतनी ज़बरदस्त चीज़ें होती हैं ना कि आपका दिल करेगा ये भी ले लो वो भी ले लो। और मैं तो मेकअप के स्टॉल पे ही आके रुक गई थी ना। यहाँ पे ये ज्वेलरी का स्टॉल है, यहाँ ये मैं पहन के देख रही थी कड़ा। It look so beautiful, दिल करता है हर चीज़ ले लें। थोड़ी सी एक्सपेंसिव है बट चीज़ें बहुत ज़बरदस्त होती हैं। सारा बाहर का सामान होता है यहाँ पर, बहुत ही एंटीक चीज़ें होती हैं। और यहाँ पे ज़ावियार ने देख लिए थे अपने टॉयज़, और वो तो पागल ही हो गए थे ना ये सब देख के। यहाँ से ज़ावियार ने अपने ढेर सारे टॉयज़ जमा किए थे और अब तो मेरे पास संभालने की भी जगह नहीं है। फिर मैंने ये टेस्ट किए परफ्यूम्स। अब हमने निकलना था यहाँ से for our third destination, this is Ocean Mall Karachi. यहाँ की पिक्स मैंने ऑलरेडी इंस्टा पे पोस्ट कर दी हैं, you can visit my Instagram. घूमने के लिहाज से this is the best place because बच्चों के लिए यहाँ पर बहुत सी एक्टिविटीज़ हैं। सबसे पहले तो हमें ये स्टैचू नज़र आ गया था और इसकी स्टोरी बहुत मज़े की है। ज़ावियार समझे कि ये रियल है, एकदम से जब वो हिला ना तो ज़ावियार तो पूरे चौंक गए थे। फिर हमने ट्राई किया ये गोल्ड बार चैलेंज, जिसमें हो गई थी मैं फ़ेल, because ये निकलता नहीं है, बस पैसे ही वेस्ट होते हैं आपके।
अब हम लोग जा रहे थे अपस्टेयर्स। यहाँ पे हम लोगों ने देखी ट्रेंडी ज्वेलरी, थोड़ी सी एक्सपेंसिव थी but it was nice. Now we are going J dot because मुझे लेना था अपने पापा के लिए परफ्यूम। उनको परफ्यूम बहुत ज़्यादा पसंद है। सबसे पहले हम लोगों ने एक फ्रेगरेंस ट्राई की, हमें समझ नहीं आई। फिर उसने हमें दूसरी टेस्ट करवाई, वो भी नहीं हमें समझ आई। फिर उन्होंने हमें थर्ड टेस्ट करवाई, फिर जाके हमें थोड़ी बहुत समझ आई। हमने कहा चलो ज़रार को डन करते हैं। पता है जब आप कहीं जाया करो ना आउटिंग पे, तो अपनी फैमिली मेम्बर्स के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर लेकर जाया करो वापसी पे, चाहे वो कोई महंगी चीज़ हो या सस्ती चीज़ हो, it doesn't matter. पता है उनको ना बहुत इंतज़ार होता है कि हमारे बच्चे आएंगे, शायद हमारे लिए कुछ लेकर आई हों। कहते तो नहीं हैं वो लोग, वो लोग कभी आपको खुद से नहीं कहेंगे, बट एटलीस्ट इतना तो कर ही सकते हैं हम उनके लिए। और वैसे भी तोहफ़े तहाइफ़ देने से तो मोहब्बतें बढ़ती हैं। और यहाँ पर आ गई थी हम लोगों की आइसक्रीम, इतनी क्यूट थी ना ये छोटी सी, ये मामा आइसक्रीम थी और साथ उसका बेबी भी था। Then as usual ladies washroom जाके हम लोगों ने सेल्फ़ी तो लाजमी लेनी होती है ना। पता है मॉल्स के वॉशरूम्स में ना लाइटिंग बहुत अच्छी होती है, इस वजह से वहाँ पर मिरर सेल्फी बहुत अच्छी आती है, कभी ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे ये हम लोगों को दिख गया था टैटू का स्टॉल, तो मैंने और मेरी नीस ने डिसाइड किया चलो टैटू करवाते हैं, क्योंकि हम दोनों ही बड़े टाइम से ये करवाना चाह रहे थे। सो फाइनली हम लोगों ने आज करवा ही लिया था। इतने मज़े मज़े के डिज़ाइंस थे ना कि हम लोगों से सिलेक्शन ही नहीं हो पा रही थी। फिर ये मैंने ये लीव एक सेलेक्ट किया और इसकी फ़ाइनल लुक ना मैंने इंस्टाग्राम पे पिक्चर्स अपलोड की हैं, वहाँ पर जाके आप देख लीजिएगा। By the way it's temporary not permanent. फिर हम लोग आ गए थे दिल्ली के चटखारे। कराची आ रहे हैं ना तो ये मस्ट ट्राई करें, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है इनका। लास्ट में दिख गया था इन लोगों को ये बाइक्स का showroom, and you know that boys craze for bikes never end. Hope you love this mini vlog. मिलते हैं एपिसोड एट में। Till then bye, thanks for watching. And ये था चीकू शेक।